दोस्तों स्वागत आपको हमारे नूज यूटूग चैनल में दोस्तों आज हम आपके लिए लेका हैं एक जबरदस्त खबर जिसे हमारे रिलाख़ा करमचारी है पैंसनर हो उनके लिए दोस्तों बहुत ही अच्छी खबर है जिहां दोस्तों हाई कोट ने फैसला सुनाया है और जो फैसला है दोस्तों उसको चैनल लेने का निर्देश दिया गया है दोस्तों जो आपकी पैंसन है पुराने पैंसन को लेकर तो दोस्तों हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताएंगे जुड़े लिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो की लाश्ट तक दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्श टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भुलें और साथ ही साथ बैल आइकन को भी जुरूर्द बै जो भी गुर्मेंट इंपलेज और पैंसनर से सम योगेस्तिवारी को पुराने पैंसन का लाब दे जाने के मामले में दिये गए जो परत्या वेदन पर 6 सप्ता में विचर कर निरने लेने का आदेश दिया है योगेस्तिवारी द्वारा दाखिल अव मानना याचिका पर यह आदेश नयायमूर्ति परकास पंडित ने दिय और याचिकाम का कैना था कि उसे पुराने पैंसन का लाब देने के लिए एक्षेत्रिय उन्सिक्षा अधिकारी के समक्ष जो परत्या वेदन दिया गया है जिस पर कोई निरने नहीं लिया गया है इसके खिलाब उन्हें हाईकोट में याचिका दाखिल की और 13 अगस्त को 2021 21 को हाईकोट ने आदिश दिया कि याचिका के परत्यावे दिन पर दो महां में निरने लिया जाए इसके बावजूद अभी तेक कोई निरने नहीं लिया गया है इस पर कोट ने अख्षेतिरे उन्सिक्षा अधिकारे को आदिश के अनुपालन का एक और मुका देते हुए छेंस अपता में याचिका के परत्यावे दिन पर दिन लेने का निर्देश दिया गया है लिखा दिकारी को अवमानने नोटिस जारी इलाबाद हाईकोट ने वित एम लेखा दिकारी बैसिक सिश्षा आजमगड सुनिल कुमार भरत को अवमानने का नोटिस जारी किया गया हैं कोट ने का है कि जो नोटिस है वो सी जे एम आजमगड के माफर तीन दिन तामिल किया जाए कोट ने का है कि यदि विप्रक्षिय आदिश का पालन नहीं करते तो अगली सुनवाई की तारिख 9 नौमबर को हाजिर हो और यह आदिश न्याइमूर्ति परकास पांडिया ने राम लगन यादव आठ अन्य की अवमानना याजिका पर दिया जाएगा याजिका का कहना है कि सिख्षा सतनुए बदलाव के करण जून से पुने करेब बार ग्रैन करने तक के बकाय वितन भुक्तान का कोट ने आदिश दिया जिसका अनुपालन करते हुए बी ऐसे ने ल खलप नामा दाखिल किया इसके पाउजुत लेखा दिकारी आदेश के आवलेना कर रहे हैं भुक्तान करने के जिम्मैदारी जो जिसकाय परदेश करने या कोल्ठ में हाजिर होने का निलम्देश दिया गया है इलाबाद हाई कोट ने मादमा गांधी काशी विद्या पीठ वारानसी में PhD कोर्स में प्रवेस में धांदली को लेकर दाखिल याचिका पर राजी सरकार वे विपक्षियों से जुआ मांगा है कोट ने विपक्षय प्रोफेसर योगनदर सिंग प्रोफेसर रागवेंदर पाथरी प्रोफेसर लक्षमी संकर उपादए, लिपिक मोतिलाल वर्मा, टूर लिपिक राजपति राम, लिपिक सेसी कांद सिंघ और प्रशतम मीशर को नोटिस जारी किया गए है इन लोगों को खिलाप है FIR दरज करने की मांग में दाखिल अरजी को CJM 183 दवारा निरस्त करने की वैदता को चुनोती दी गई है CJM ने ये कहते हुए अरजी खारीच कर दीगी की डंट परिक्रिय सेता की धारा एक सुस्तार में के तहत राज्य सरकार इसकी अनुमती नहीं ले सकती और इसलिए कोट FIR दरज करने का निर्देश जारी नहीं कर सकता CJM वरनशी के आदेश के खिलाब अरदली बचार के निवासी सुदान्शु कुमार सिंग की अपरादिक पुने निर्ख्षन याचिका पर यह आदेश नहीं मूर्ती राजी मिसरा ने किया है दोस्तो जो विपक्षिये पर PSD कोट में प्रवेश धांदली करने का आरूप है सरकारी जुमिन पर आतिकर्मन को मामले में SDO वैतसिलदार से स्पस्टिकर्ण तबल इलाबाद हाई कोट ने SDO वैतसिलदार में जो प्रियाग राज से व्यक्तिकत हलप नामा दाखिल कर स्पस्टिकर्ण पेस करने का निर्देश दिया कि किस कानों ने उब बंद के तैत गाउं सबाब जो परानी पूर की सरकारी जुमिन से अतिकर्मन हटाने वैचक रोड वैपकी गल जो नाली बनाने का आदिश दिया कोट ने काई कि राज से वीता की दाराच 26 में ऐसे लोगों पर करवाई की प्रिक्रियाद की जाएं और इस मामले में ने तो अतिकर्मन करने वाले लोगों का नाम और ने ही किसी को नोटिस जारी किया गया दोस्तों नर्सिंग ने कि विरूद पारित आदेश का पालन करते बगार जारी किया जाएगा यह आदेश नाई मुर्ति आलोग माथूर्ष ने राजदेव में शर्वा अन्ने की याचिका पर दिया गया हैं याचिका का कहना है कि दोस्तों जो याचिगन में SDO मेजा को प्लांट संख्या 116 से अवैद कपजा हटा कर चका रोड वैपक की नाली का निर्मान कराने की मांग की है जिस पर SDO नेराश निरेक्षिन को आदेश दिया कि अवैद कव जाटा कर चका रोड नाली निर्मान करा जाए और कहा जुरूत पढ़ने पर पुलीस बल की सहता ली जाए जो तसेलदार ने भी ऐसा ही आदेश दिया जिसका पालन करन कि मांग में याचिका दाखिल की गई और याचिका की सुनवाई 9 नमबर को होगी जी हाँ दोस्तों यह थी आज की हमारे लेटेस अपडेट आई होब आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जुरूर करें और ज्यादा से ज्यादा हमारी जो वीडियो है अपने फ